गोयाना के राश्पती, डॉक्टर महांबादी रिफार्न अधिली जी, सुरिनाम के राश्पती, श्री चंद्री का प्रशाद संतोगी जी, मद्य प्रदेश के राजपाल, श्री मंगुबाय पटेल, मुख्य मंत्री श्री विराशी चववान, विदेश मंत्री श्री याईश जय संकरजी, मंत्री मंडल के अन्य सहयोगी गाण, और प्रवाशी भारती दिवस सम्मेलन में, विश्व भर्चे पधारे मेरे प्रिय भाईयों और बहनों. आप सभी को 2023 की मंगल कामना है, करीब चार वर्सों के बाद प्रवाशी भारतीय दिवस सम्मेलन एक बार फिर अपने मुल स्वरूप में अपनी पूरी भव्यता के साथ हो रहा है, अपनों से आमने सामने की मुलाकात का, आमने साने की बात का अपना अलग ही आनन्द भी होता है, और उसका महत्पर भी होता है. मैं आप सभी का 130 करोड भारत वासियों के और से अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ. बाई और बहनों, यहां उपस्तित प्रतेक प्रवासी भारतिय अपने अपने खेत्रों में और साधर्न उपलब्धियों के साथ, अपने देश की माटी को नमन करने आया है, और यह प्रवासी भारतिय सम्मेलन मद्यपरदेश की उस धर्ती पर हो रहा है, जिसे देश का रदयक्षेत्र कहा जाता है, MP में मा नर्दा का जल, यहां के जंगल, आदिवासी परंपरा, यहां का अध्यात्मा, ऐसा कितना कुछ है, जो आपकी सियात्रा को अविश्मन ये बनाएगा, अभी हाली में, पास ही, उज्जेन में, भगवान महाकाल के महालोग का भी भव्य और दिव्य विस्तार हुआ है, मैं आशा करता हूँ, आप सब वहाँ जाकर भगवान महाकाल का अशिर्वाद भी लेंगे, और अध्वूत अनुभों का हिस्सा भी बनेंगे, साथियों, वैसे हम सभी अभी जी सहर में हैं, वो भी अपने आप में अध्वूत है, लोग कहते हैं कि इंदौर एक शहर है, लेकिन मैं कहता हूँ, इंदौर एक दौर है, यह वो दौर है, जो समय से आगे चलता है, फिर भी विरासत को समेटे रहता है, इंदौर ने स्वत्तता के ख्षेत्र में देश में अलग पहचान सापित की है, खाने पिने के लिए, अपन इंदौर, अपन का हिंदौर, अपन का इंदौर देशी नहीं, पुरी दुनिया में लाजवाब है, इंदौरी नमकिन का स्वाद यहां के लोगों के, यहां पर जो वहे का पैशन है, साबू दाने की खिचडी, कचोरी, समोसे, सिकंजी, जिसने भी इसे देखा, उसके मुह का पानी नहीं रुका, और जिसने इने चखा, उसने कहीं और मुड कर नहीं देखा, इसी तरह, चपन दुकान तो प्रसिद है, सराफा भी महत्वपून है, यही वज़ है, कि कुछ लोग, इंदौर को, स्वच्चता के साथ साथ, स्वाद की राजधानी भी कहते हैं, मुझे विश्वास है, यहां के अनुभव, आप खुद भी नहीं भूलेंगे, और वापस जाकर, दूसरों को यहां के बारे में बताना भी नहीं भूलेंगे, कि अप्रमस काटादी भारती अदिवस हैं प्रवाश भारती अभाटे जिवस्वे इस प्रवाशन प्रवाशन देजिगे, विश्वेश बेडेट 75 यह उप पिन्यास इंपने खो अध्योंत के अगोग, हैं अडिजी प्रिज़ स्वीज अजय हैं अगिर अडिज ऑी और इस अगाईंग इह निज एड़ बिल्सम बा स्वीर इन ग्रॉण में प्रॉण आप्सी भार्तियाप्स वे सिगनिफिकन प्रेस इन इस जर्नी इंडियाज यूनिक ग्लोब विजन और इस इंपोर्ट रोल इंड ग्लोब और विल बिस्टेंदन भी यू पीपल साथिव अमार यहां कहा जाता है स्वदेशो भुवनत्रयम अर्थात हमारे लिए पुरा समसार ही हमारा स्वदेश है मनुष्य मात्र ही हमारा बंदू बांदव है इसी वैचारिक बुनियाद पर हमारे पुर्वजों ने भारत के सांस्कृतिक विस्तार को आकार दिया था हम दुनिया के अलग-अलग कौनों मगे हमने सब्यताओं के समाघं के अनेयंत संभावनाओं को समझा हमने सद्यों पहले वैच्छी व्यापार के असाधान परंपरा शुरू की थी हम असीम लगने वाले समंदरों के पार गए अलग-अलग देशों अलग-अलग सब्यताओं के बीच व्यावसाई समंद कैसे साजी समुरुधी के रास्ते खोड़ सके भारतियों और भारतियों ने करके दिखाया आज अपने करोड़ों प्रवासी भारतियों को जब हम ग्लोबल मैप पर देखते हैं तो कई तस्वीरें एक साथ उभरती हैं दुनिया के इतने अलग-अलग देशों में जब भारत के लोग एक कॉमन फैक्टर की तरह दिखते हैं तो वसुधय कुटम कम की निभावना उसके शाक्षा दर्शन होते हैं दुनिया के किसी एक देश में जब भारत के अलग-अलग प्रांतों अलग-अलग छेत्रों के लोग मिलते हैं एक भारत स्रेष्ट भारत का सुखद एहसास भी होता है दुनिया के अलग-अलग देशों में जब सबसे शांत्य प्रिय लोगतांत्रिक और अनुशासित नागरिकों की चर्चा होती हैं तो मदरब डेमुक्रसी होने का भारतिय गवरव अनेक गुना बढ़ जाता है और जब हमारे इन प्रवासी भारतियों की योगदान का विश्व आकलन करता है तो उसे ससक्त और समर्थ भारत इसकी आवाज सुनाई देती है इसलिए ही तो मैं आप सभी को सभी प्रवासी भारतियों को विदेशी धर्ती पर भारत का राष्ट दूत ब्रेंड एंबेसेडर कहता हूं सरकारी व्यवस्ता में राज दूत होते हैं भारत की महान विर्यसत में आप राष्ट दूत होते हैं यह लोग एदिया बने सब्सुआर अधिया कांड है इस दावर्स यह बाने सब्सूंड था प्रौन एंबेसेडर में इंडिया यह पने सेडिया व्योगा और G यह लोग्ष्टने में आप च्टर्विट्ट इंडें डिवंड रिने स्वा इंड खर्ण निजिस and handicrafts at the same time you are also brand ambassadors of India's millets you would already know that 2023 has been declared by the United Nations at the international year of millets I appeal to you to take some millets products we do while returning you also have another important role to play in this rapidly changing times you are the people will address the world's desire to know more about India today the whole world is waiting and watching India keenly with great interest and curiosity it is important to understand why I'm saying this jaadhio pichlے कुछ वर्षों में भारत ने विकास की जो गति प्राप्त की हैं जो उप्लब्दियां हासिल की हैं वो असाधरन है अभुद्पुर्व है जब भारत कोवीड महमारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है जब वैश्विक अस्तिर्था के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्तिववस्ता बनता है जब भारत विश्व की बड़ी एकॉनामी से कॉंपिट करता है तोप फाइव एकॉनामी में शामिल होता है जब भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम मनता है जब मोबाइल मैनुफेक्टिरिंग जैसे क्षेत्रों में इलेक्टोनिक मैनु अटर फ्लेंड एरकाप्ट केरियर आयने स्विक्रांग और अर्यहंत जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है तो स्वाभाविक है दुनिया और दुनिया के लोगों में क्यूरियोसिटी होती है कि भारत क्या कर रहा है कैसे कर रहा है लोग जानना चाहते हैं कि भारत की स्पीड क्या है स्केल क्या है भारत का फ्यूचर क्या है इसी तरह जब कैस्टलेस एकोनमी की बात होती है फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया यह देखकर है रात में है कि विश्व के 40% रियल टाइम डिजिटल ट्रांजिक्शन भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांस देश्व में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लांज करने का रिकॉर्ड बना रहा है सौफ्वेर और डिजिटल टेक्नोलोजी के खेत्र में हमारी ताकत दुनिया देख रही है आप पैसे बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ भारत का ये तमखम भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का स्षीना चौड़ा कर देता है वैश्विक मंजपर आज भारत की आवाज भारत का संदेश भारत की कही बात एक अलग ही माइने रखती है भारत की ये बढ़ती है ताकत आने वाले दिनों में और जादा बढ़ने वाली है और इसलिए भारत के प्रती जिग्यासा भारत के प्रती क्रियोसिटी भी और बढ़ेगी और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मुल्के लोगों की प्रवासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है आपके पास आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामर्ते के बारे में बता पाएंगे और तथ्यों के अधार पर बता पाएंगे मेरा आग्रह है कि आपके पास कल्चरल और स्पिरिच्छल जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की अपडेटेड इनफर्मेशन होनी चाहिए साथियों आप सबको ये भी पता है इस वर्ष भारत दुनिया के G20 समुह की अत्यक्षताभी कर रहा है भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े आउसर के रुप में देख रहा है हमारे लिए यह दुनिया को भारत के बारे में बताने का आउसर है यह दुनिया के लिए भारत के अनुभवों से सीखने का पुराने अनुभवों से सस्टडेनेबल फ्यूचर की दिशा ताय करने का अवसर है हमें जी ट्विंटी केवल एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं बलकि जन भागीदारे का एक अधिहासिक आवेजन बना रहा है इस दोरान विश्व के विभिन देश भारत के जन जन के मन में अतित्री देवो भव की भावना का दर्शन करेंगे आप भी अपने देश से आ रहे प्रतिनीजियों से मिलकर उन्हें भारत के बारे में बता सकते हैं इससे उन्हें भारत पहुंचने से पहले ही अपनत्व और स्वागत का एहसास होगा साथियों और मैं तो यह भी कहूंगा कि जब G20 समीट में क्योंकि कोई 200 मिटिंग होने वाली है हिंदुस्तान के अलग लग शहरों में जाने वाले वापिस जाने के बाद वहां पर रहने वाले प्रवासी भारतियों उनको बुलाएं भारत में गए थी तो कैसा रहा उनके अनुभव सुने मैं समझता हूं कि उनके साथ हमारे बंधन को और मजबूत करने के लिए आउसर बन जाएगा साथियों आज भारत के पास न केवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का बलकी स्कील केपिटल बनने का सामर्त भी है आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है हमारे युवाओं के पास स्कील भी है बैल्यूज भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवा भी है जो भारत से जुड़े हैं हमारे नेक जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं वही पले बड़े हैं हम उने भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई आउसर दे रहे हैं नेक जनरेशन प्रवासी युवाओं में भी भारत को लेकर उत्सा बढ़ता चला जा रहा है वो अपने माता पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवकेवल देश के बारे में गहराई से बताएं बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी पारमपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ युवाओं फ्यूचर वर्ल को भारत के बारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे जितनी युवाओं में जिग्या सब बड़ेगी उतना ही भारत से जुड़ा परियतन बड़ेगा भारत से जुड़ी रिसर्क बड़ेगी भारत का गौरो बड़ेगा ये युवां भारत के विभिन परवों के दोरां प्रसित्य मेलों के दोरां आ सकते हैं या फिर बुद्ध सर्कीर, रामा एंड सर्कीर का लाप उठा सकते हैं वो आजादी के अमरत महोसों के तहत होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं जाथियो मेरा एक और सुजाव है कई देशों में भारत से प्रवासि कई सदियों से जाकर बसे हैं भारत के प्रवासियों ने वहां के राष्ट के निर्माण में अपने असाधरन योगदान दिये हैं हमें इनकी लाइज उनके स्ट्रगल्स और उनके एचिवमेंट्स को डॉक्यमेंट करना चाहिए हमारे कई भुजुर्गों के पास उस जमाने की कई मेमरीज होगी मेरा आगर है कि उनिवर्सिटी के माध्यम से हर देश में हमारे डायस्फोरा के हिस्ट्री पर ऑडियो वीडि कोई भी राष्ट कि उसमें निष्ठा रखने वाले हर व्यक्ति के दिल में चीवीत रहता है यहां भारत से कोई व्यक्ति जो विदेश जाता है और उसे वहां एक भी भारतिय मुल्का व्यक्ति तो यह व्यक्ति मिल जाता है तो उसे लगता है कि उसे पूरा भारत मिल गया यानि आप जहां रहते हैं भारत को अपने साथ रखते हैं बीते आठ वर्षों में देश ने अपने डायस्फोरा को ताकत देने के लिए हर संबहु प्रयास किया है आज भारत का ये कमिट्मेंट है कि आप दुनिया में कहीं भी रहेंगे देश आपके हितों और अपेख्षाओं के लिए आपके साथ रहेगा मैं गयाना के राश्पती जी और सुरिनाम के राश्पती जी का भी रुदैस से आभार व्यक्ता करता हूं भिनंदन करता हूं कि इस महत्वपुन समारों के लिए उन्होंने समय निकाला और उन्हें जितनी बाते आज हमारे सामने रखी हैं वे वाकई बहुत उप्योगी हैं और मैं उनको विश्वाद दिलाता हूं कि जिन सुजाओं को उन्होंने रखा है उस पर भारत जरूर खरा उतरेगा कि मैं गया ना जी के राजपती जी का भी बहुत आभारी हूं कि उन्होंने आज काफी पुरानी यादें साजा की क्योंकि जब मैं गया ना गया तो मैं कुछ भी नहीं था मुख्यमंद्र भी नहीं था और तब का नाता उन्होंने याद करके निकाला उनका बहुत पहुत आभारी हूं मैं फिर एक बार आप सभी प्रवासि भारती दिवस के लिए यह समारों में आए बीच के गैप के बाद मिलने का मोका मिला है मेरी तरफ से आपको अनेक अनेक शुब कामनाएं हैं बहुत लोगों से मिलना होगा बहुत लोग चीज़े जानने को मिलेगी जिसे ले करके उस मुर्तियों को ले करके फिर अपने कारक्षेतर में लोटेंगे अपने रिस्पेक्टिव कंट्री में जाएंगे मुझे विश्वास है कि भारत के साथ जुडाओं का एक नया यूग शुरू होगा मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामनाएं धन्यवाद